आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं C&G Pump की डीलर्शिप के बारे में आज हम जानेंगे C&G Pump की डीलर्शिप कैसे ले सकते हैं यहीं आप C&G Pump कैसे लगवा सकते हैं और C&G Pump की डीलर्शिप लेने के लिए कौन कौन से डाकूमेंट लेंगे और CNG Pump की डीलर्शिप देने के लिए कितनी investment करने की जुरूत पड़ती है कितनी जमीन होनी चाहिए और साथ ही साथ मैं ये भी बताऊंगा जानने की आपको online apply कैसे करना है और साथ ही साथ मैं ये भी बताऊंगा कौन कौन से गंपनिये CNG Pump की डीलर्शिप दे रहे हैं तो चलिए जानते हैं सबसे पहले हम बात कर लेते हैं CNG Pump की डीलर्शिप के बारे में तो आने वाले समय में CNG Pump की सबसे profitable business में से एक है क्योंकि धीरे धीरे पेट्रोल और डीजल के मूल में बढ़तर ही हो रही है जिसे से लोग CNG Pump का यूग जादा से जादा कर रहे हैं और दूसरी तरह pollution इतना जादा हो गया है कि पेट्रोल और डीजल की गाड़ियां कम होती जा रही हैं और इलेक्टरानिक और CNG गाड़ियां जादा से जादा आ रही हैं जादा जादा मार्केट के अंदर आ रही हैं और कमपनियां भी धीरे धीरे पेट्रोल और डीजल की गाड़ियां बनाना कम कर रही हैं और CNG तथा इलेक्टरोनिक गाड़िया जायदा से जायदा बना रही है इसलिए जो कोई भी परसन CNG पंप लगवाना चाहता है उसके लिए यह फाज़े मन्द बिजिनेस है और CNG पंप लगवाने के लिए गौर्णमेंट भी बहुत जादा हिल्फ कर रही है इस वीडियो में आपको यह भी बताऊँगा कि कौन कौन सी यह जना है जो CNG पंप के लिए लाब दायक है जिससे कोई भी परसन अगर CNG पंप लगवाना चाहे तो उसको फाइदा होगा तो दोस्तों सहय जी भारत यह जना के अंदर दर नेक्वजन एनरजिया यह जना दोरा नए CNG पंप के लिए आनलाइन आवेदन किया जा रहा है अब हम बात कर लेते हैं CNG पंप के डीलर से प्लेने के लिए क्या क्या इलिजबिलिटिक क्राइटेरिया रखी गई है यानि कौन कौन से CNG पंप की डीलर से प्ले सकता है तो देश के प्रदान मंतरी दोरा नेक्वजन एनरजिया लिम्टेट कंपनी दोरा देश के सभी राज्यों में CNG पंप लगवाने की यह जनाए बनाई है जिसके तैट आम आदवी भी CNG पंप के लिए आवेदन कर सकता है अब हम बात कर लेते हैं इसकी क्राइटेरिया क्या रखी गई है तो आवेदक CNG पंप लगवाने के लिए उम्र 35 से 55 साल की होनी चाहिए और आवेदक कम से कम दसमी पास होना चाहिए अब हम बात कर लेते हैं CNG पंप ओपन करने के लिए रिक्वार्मेंट क्या रखी गई है तो आप अगर CNG पंप डीलर सिप लेना चाहते हैं तो आपके पास कम से कम 800 बर्ग मीटर से लेकर 1500 बर्ग मीटर की जमीन होनी चाहिए और हम बात कर लेते हैं CNG pump के डीलर सिप लेने के लिए जमीन मंधित क्या नियम बनाएगे हैं तो आपके पाफ जमीन खुद की होनी चाहिए और अगर आप जमीन लीज पर खुद की नहीं है लीज पर ले रहे हैं तो आप पस लीज एग्रिमेंट होना चाहिए और अगर आप पस खुद की जमीन नहीं है तो आप जमीन दूसरों की भी ले सकते हैं यकिन उसके लिए आवेदा के पास NOC यानि नौन आफ जिक्सन साइटिफिकेट होना चाहिए और अगर आप जमीन खरीद रहे हैं तो आप पस रिजिटर्ट सेल डीड होना चाहिए जोटी भी रहती है तो यह ब्रांट सेक्योटी तीस लाग से लेकर 40 लाग के बीच हो जमा कराई जाती है तभी आपको यह लाइसस देंगी तो आपको दोने इन्वेस्टमेंट जोड़के कम से कम आग पास एक करोड का इन्वेस्टमेंट होना चाहिए और हम बात कर लेते हैं से इंजी पम डीलर से प्लेने के लिए कौन-कौन से डाकुमेंट का आप सकता पड़ती है तो आविदा के पास आधार कारड और एड्रेस प्रूफ होना चाहिए रिजिदेंशल प्रूब वोटर आइडी कार्ट बैंक का पासबुक इमेल आइडी मुवाइल नंबर होना चाहिए पासपोर्ट साइज की फोटो डाकुमेंट प्रोपर्टी होनी चाहिए अब हम बात कर लेते हैं सेंजी पंप की डीलर सीप कौन कौन सी कंपनिया दे दे रही हैं अब हम बात कर लेते हैं सेंजी पंप लेने के लिए आनलाइन आवेदन कैसे किया जाता है अब आपको अपने कंप्यूटर लेप्टाप पर मुवाइल का ब्रॉजर उपन करने ब्रॉजर आपको टाइम करना है नेक्सटेन इनर्जी डॉट कॉम जैसे आप टा अब और चलिक करेंगे आप पर यहां से चार अपसन खुल के आएंगे ताप क्या से डिस्टिवीशन लाइसे वाले आपसन में क्लिक कर देना जैसे आपको आपको करके नीचे आ जाना है यहां से पूरी जानकारी अगर आप पढ़ना चाहें पढ़ सक देख सकति हैं से दि जानकार है समील जाएगा नेगजन इनर्जी यह यूजिंग क्या है आप यहां से इसकी बारे में पूरी देख सकते हैं इसके बाद अप्लाई करने के लिए आप इस अप्लाइबाले आपसं रेंगे क्लिक करने कि अप आप पास एक निया पेज़ ऑपन होके आएगा फिर मुवाइल नमबरों का मुवाइल नमबर डाल देंगे फिर इसका फ्रेंड आपको अपनी सिटी का नेम सलेट कर लेंगे फिर इसके बाद पर इसके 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 इनवेट्म कर सकते आपको चूछ कर लेंगा प्रोजेक्ट को चूछ कर लेंगे फिर इसके वाद आपके से सेलेक्ट लैंड सिटी के वारें क्या है लीज पर ले रहें या फिर सेल्फ है जो भी आप चूज कर लेंगे फिर लैंड की साइज कि इतने मीटर की होगी चलिए मैंसे अपनी लैंड की साइज डाल देते हैं फिर इसके बाद आपको यह से व्राइट यूर कोईरी है अपनी क कोड नमबर आप यह से पना डाल देंगे फिर इसके बाद आपके पूरी जानकारी चेक कि जाएगी क्या आपके एरिया में खोलने योग है यह जो भी आप डाकुमेंट दिये गहें वह एक डाकुमेंट लीगल है फिर जो क्राइटेरिया रखेंगे आप उस क्राइटेरिय पूरी जानकारी हों से चेक की जाएगी यह जो भी और कॉन्टेक्क नमबर देगा उसंसे बात की जाएगी सके बाद आपसे इंटरव्यव के लिए बुलाएंगे फिर आको इंटरव्यू देने वाप उसमें गांगर दिया जाता है उस नमबर से पिर आपको दोस्तोंमने स बहुती आसानी के साथ दोस्तों यह थी पूरा प्रोसेस कैसे आप से अपके डीलर्शिप के लिए आनलाइन अपलाई कर सकते हैं मैंने आपको इस टेप बाइस पूरा इस वीडियो में डिटेल से पूरी जानकारी दे दी है उम्मिद करता हूं आपको काफी पसंद आया होग तक पहुंचता रहेगा मैं जल्द मिलूँगा नए वीडियो नए टॉपिक साथ आप तक के लिए जाए हैं टेक के आरे